रखनों और पूर्व अभासों के अधार पर हम भविष्चे के सुख दुख की कलपना करते हैं भविष्चे के दुख का कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं किन्तु कल के संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुचती है ये प्रश्ट हम कभी नहीं करते हैं सत्य तो यह है कि संकट और उसका निवारन ताथ जनते वेक्ति के लिए धी और तृष्टी के लिए भी नहीं आप अपने भूतकाल का स्परण कीजे इती हास को देखें आप तुरंथ ही ये जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वारी शक्ती भी जन लेती यही तो जगत का चलन है वस्तत संकट ही शक्ती के चन का कारण है प्रतेक वेक्ति जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बढ़ा होता है अधिक प्रति जमकता है आत्म विश्वास्टे अधिक भरा होता है ना किवन अपने लिए अपितु विश्व के लिए भी सकते नहीं कि आपको संकट का जन है एक अबस्त का जन अपने आपको बदलने का अपने विचार और ज्यान मंदित बनाने का जो ये कर पाता है उसे कोई संकट नहीं होता किन्तु जो ये नहीं कर पाता वो तो स्वयम एक संकट है विश्व के लिए